महिने से कतर में 8-9 सेनिक अधिकारी ग्रफतार अब जाकर खबर आई बाहर पाकिस्तान में लगाया आरो भारत का सुनकर खौला खुल भारत के रिष्टे से जलता है पाकिस्तार यही बोजा है जो कर रहा परचाद जिहां दोस्तों दो महिने पहले एक ऐसी घर्टा हुई जिसको सुनने के बाद भारत के तरफ से तुरंट एक्स से ले लिया गया है आपको बता दे इस समय कतर में 8-9 सेना के रिटार अधिकारे हिरासत में है और किसी को भी ये बात समझ में नहीं आ रही है क्या किर ये पुर्व सैनिक अपने देश वापस क्यों ही लोट पा रहे है और इसी के चलते अभी से विदेश मंत्राले की तरफ से गंभीरता से ले लिया गया है दोस्तों भारती ये पता लगानी की कोसस में जोटा हुआ है क्या किर इन 8 अधिकारियों को क्यों हिरासत में लिया क्या है लेकिन अभी इस पर कुछ पुष्टी निकल के सामने नहीं आई है अभी बताए नहीं गया है कि इन अधिकारियों को क्यों हिरासत में रखा गया है और इस सीज में बताय जो रहा है पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सर्यंत रचा हुआ है तो चलिए जानते हैं पूरी बातों को डीटेल में और बढ़ते हैं वीडियो की तरब लेकिन अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक और सियर नहीं किया है तो इस बीडियो को लाइप और सीयर करें ताकि सब तक ये जानकारी पहुंच सके दोस्तो अगस्त के महिने में कतर की एक एजंसी दिसे एस्टेट सेक्योर्टी ब्यूरो भी कहते हैं उसने भारत ये सिना के आठ नौसानिक अधिकारियों को हिरासत में लिया है और इस घटना के जानकारी दोहा में भारती दुतावास को सितंबर के महिने में दी गई है और सितंबर के अंत में ही इन अधिकारियों को अपने घर बात करने की इजादत दी गई है और पता ये भी चला है कि अक्टूवर महिने तर इन अधिकारियों से किसी को भी मिलने नहीं दिया गया है और अक्टूवर की महिने में भारती दूतावास का आदमी इन अधिकारियों से मिल पाया है और इसमें भी हैरान कर देने वाली बात ये है यहाँ पर अब तक यह नहीं बता गया है क्या कि इन आठ अधिकारियों को क्यों पक्रा गया है दोस्तों जानगारी के लिए बता दे हिरासत में लिए गए ये दो एक कंपनी में काम करते थे जिनका नाम था देहरा गुलोबर टेक्नलोजी एंड कंसल्टेंसिब और इसके बार में मिलता है कि ये एक नेजी कंपनी है और ओमान इयर फोर्स का एक अधिकारी इसका मालिक है ये कंपनी कतर की नौसेना को ट्रेनिंग भी दिया करते थे और जो कुछ भी हो रहा था अब इनके साम भी हो रहा है लेकिन यहाँ पर सवाल बनता है कि आखिर क्यों इनार्ट दिखारें को पकड़ लिया गया है दोस्तों अभी ये मामला चली रहा था कि वहीं हमें देखने को मिला है कि पाकिस्तान के तरब से अब इस मामले में बेसर में दिखाने शुरू कर दी गई है किसी को भी ये बात समझ नहीं आई है कि आखिर पाकिस्तान इस मामले में बीच में क्यों कुद्रा है पर हमें देखने को मिला है कि पाकिस्तान के मीरिया के तरब से ये आरुप लगा ज़रा है कि भारती नौसिना के ये पूर्व अधिकारे इसराइल के लिए जासुसी कर रहे थे लेकिन इस बात की कोई पूश्टी नहीं है दोस्तों ये बात तो आप अच्छे से जानते होंगे कि खारी के देशों के साथ भारती काफी अच्छे रिष्टे हैं पर हमें देखने को मिलता है कि खारी के देशों में कई भारती काम करने के लिए चाया करते हैं पर हमें ये भी देखने को मिलता है कि वहाँ पर भारती को काफी इज़द की नजर से देखा जाता है इसके अलाबा भारती नागरिंग वहां कम्पनियों में काफी उच्विजे पदों पर बैठे हुए है और हमें ये भी देखने को मिलता है कि सैनिक संबंध भी हमारे और खारी देशों के साथ काफी अच्छे है उनके सैनिक और हमारे सैनिक के बीच में युद अभ्यास भी होतावत दिखा गया है दोस्तों यहीं चीजे हमारे परुशी देश पाकिस्तान को बिल्कूल भी नहीं पसंद आती है कि भारत के रिष्टे खारी के देशों के साथ क्यों इतने जादा अच्छे है और हमें देखने को मिलता रहता है कि मुसलिम होने के कालत यहाँ पर खारी देशों से पाकिस्तान अक्सर पैसा मांग लिया करते है लेकिन इसके बाब जुद भी खारी के देश भारत को ज़्यादर तड़ी देते है किसी के चलते जब भी पाकिस्तान को कोई भी मौका मिलता है पाकिस्तान खारी के देश में भारत के परती बुराई पैदा करने की कोसिस करता रहता है भारत की खिलाब दुस्वरचार करता रहता है और भारत के जो खारी के देशों के साथ इतनी अच्छे रिष्टे बने हुए है उन वो खराब करने के लिए पाकिस्तान के द्रब से हर कदम उठाय जाता है दोस्तों कतर में आठ अधिकारी पकरे गया है इनको लेकर पाकिस्तान काफी ज़्यादा उल्टी सीदे बाते फ्यला रहा है हमें देखने को मिल रहा है कि पाकिस्तानी मीडिया के तरब से और आयसाय पर चलने वाली कुछ वेबसाइट के चलिए ये बात को फ्यलाई जा रहा है कि कतर में जो आठ भारती अधिकारी पकरे गया है वो कोई बहुत बरी साजिस रच रहे थे पाकिस्तान इस खबर को बहुत बरी नेटवर्ट के पकरे गये रूप में दिखा रहा है इसके तरब से भारत ने भी साफ कर दिया है भारत ने बताया है हम कदर के लोग चाहिए लगतार बात्चित कर रहा है और इस मामले को हल करने की कोशिच कर रहा है वैसे दोस्तों कदर की तरप से जिस तरीके कदम उठाया उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लेकर आवसे बताए इसके अलाबा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सीमा पर गोलिवारी में एक व्यक्ति की मौत हो गई है इसके बाद दोनों देशों के बीच एक परमुक्स सीमा क्र परवती उत्तरपस्य में तोरखं के बाद दोनों देशों के बीच व्यक्ति के लिए सबसे मात्तवपूर्द सीमा भिंदू है जमन के प्रमुक्स व्यक्तान ने बताया है कि गोलिवारी में एक पाकिस्तानी सीनिक की मौत हो गई है और दो अन्य घैल हो गया है व्यक्तान जैदी ने घटना के पुष्टी के और बताया कि उनकी सीमा में कोई हताहत नहीं हुआ है कंधार में एक सुरक्चा अधिकारे ने बताया है कि समस्या तब शुरू हुए जब उनकी होड़ से तालिवान सेनको ने पाकिस्तानी सेनको उसे कहा कि वो अफगान नागरिक के जाधा भारतिये थे और वहाँ पर इंटरनेस्टन स्सक्रण सब से ज्यादा थे इस बात प्रया आत तो ये एंदाजा लगा सकते हैं। पर प्रकूंड्य इसन कर्यार के कर्येर का सवाल है उसलिए वो कोई पी रिस्क उठाने के लिए तयार है उनने में योदी की परवा है ना किसी और चीज की उन्हीं तो बस अपनी डिग्री से मतलब है क्योंकि भारत के मेडिकल कॉलिज में इन्हें अपनी डिग्री पूरी नहीं करनी जा रही है अगर ये लोग नहीं चाहते तो फिट इनके कई साल खराब हो जाएंगे और जतना पैसा पढ़ाय में लगा है वो भी बरबाद हो जाएगा भारत सरकार ने पहले भी कहा था और दोबारा फिर से अपील करके कहा है जितने भी भारती स्टुडेंट यूकरीन में है उन्हें यूकरीन से लोट आना चाहिए और इस्टुडेंट को यूकरीन जाना भी नहीं चाहिए दोस्तों सरकार वे इसी कोसस में दिख रही थे कि इन स्टुडेंट की साल भरबाद ना हो और ये यूकरीन का ना सही तो यूकरीन के किसी परुशी देश में ही अपनी डिगरी पूरी कर ले और कुछ समय पहले भारत के विदेश मंत्री ऐस जासंकर ने एक मीटिंग में कहा था कि भ रूपी देशों को मिर्सी दो जरुक लगी थी यहाँ वर भारत के साथ द्या सिदा रूस उतर आया है और रूस का जो चैन्ने में कॉंसुलेट है उसके कैजुएल जेनरल ने कहा है जो भी इस्टुडेंट को रूस यूकरीन यूद के वज़ा से अपनी पढ़ाय बीच मे नहीं बुली जाती है इसलिए रूस में पढ़ाय में उन्हें भासा से संब्ढ़ने कोई दिकत नहीं होगी इस सबके बार में बात करते हुए उन्हें कहा है भारती ए स्टुडेंट को रूस में डिग्री कंप्लीट करने में भी दिकत नहीं आएगे और उसकी एमबैसी के को अफीसर नहीं कहा है कि जो लोग अपनी डिग्री रूस में पूरी करना जाते हैं उन्हें प्रेबियस एर की मार्क से और कुछ अन्य डॉक्यमेंट रूस के एमबैसी में देने होंगे इसके बाद रस्यन एमबैसी इस डॉक्यमेंट को यूनिवर्सटी के साथ प्यर करे और इसके बाद रस्यन यूनिवर्सटी इस्टुडेंट को कॉन्टक्ट करें उन्हें रस्या में पढ़ाए कैसे करना है यह सब बताएगे झाल करेंगी इसके बाद प्यूनिवर्स ड़क्यान प्यूनिवर्स और शाल हो।